फ्रेंड्स, YouTube पे आप जब किसी का video देखते हैं, कोई भी क्रिएटर्स का video देखते हैं, स्पेशली कोई मतलब आप कुछ सीखना चाहते हैं उसके रिलेटेड video देखते हैं। मान लीजिए जैसे कि हमारे चैनल RND digital और हम डिजिटल मीडिया मार्केटिंग के रिलेटेड हम video बनाते हैं। आप ऐसे कोई भी क्रिएटर्स का video देखते हैं और आप बहुत सारे टाइम पे आप ऐसे सुने होंगे कि आपको अगर लीड जनरेशन का आपको video देखना है तो आपको i button पे मिल जाएगा। अगर आपको लीड जनरेशन के अलावा आपको मान लीजिए कि Google एनालिटिक्स का video देखना है तो आपको i button पे मिल जाएगा। आपको फेसबुक एनालिटिक्स का video देखना है तो आपको i button पे मिल जाएगा। ऐसे बहुत सारे टाइम पे बहुत सारे क्रिएटर्स आपको बार-बार बोलते हैं कि आपको ये video देखना है, वो video देखना है, आपको i button पे मिल जाएगा। और उस टाइम पे ऊपर i button दिखता है और उसके साथ-साथ कुछ ऐसे एक लिखा हुआ दिखता है, यानी वो जो टॉपिक बोल रहे हैं वो i button के साथ ऐसे दिखता है। सो फ्रेंड्स, मैं हूं बंशीधर, RND digital में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा जो टॉपिक है कि अगर आप YouTube में न्यू क्रिएटर हैं, आप YouTube में video अपलोड करते हैं, लेकिन आपको ये नहीं पता है कि YouTube पे जो आप, आपका video है उसमें आपको i button कैसे ऐड करना है। सो, आज मैं आपको बताऊंगा कि YouTube पे आपको i button क्यों ऐड करना है और कैसे ऐड करना है, ये मैं प्रैक्टिकल करके मैं कंप्यूटर स्क्रीन पे आपको बताऊंगा। कभी-कभी क्रिएटर्स क्या करते हैं, जब i button के बारे में बोलते हैं, यानी मान लो कि मैं जिस टॉपिक के बारे में बोल रहा हूं उसके रिलेटेड अगर कुछ video मैंने पहले से शूट किया हुआ है और वो पब्लिश किया हुआ है हमारे चैनल पे, तो हम हमारे व्यूअर को बता सकते हैं कि अगर आपको ये video देखना है तो आप मेरे i button पे आपको इस टाइप के video मिल जाएंगे। यानी मान लो कि मैं YouTube के रिलेटेड अभी आपको video बता रहा हूँ, अभी मैं मेरे व्यूअर्स को बता सकता हूँ कि आपको YouTube मोनेटाइजेशन के बारे में अगर आपको जानकारी चाहिए तो आपको मेरे i button पे मेरे video मिल जाएंगे। तो इस टाइप के मान लो कि मैं YouTube के बारे में लोगों को बता रहा हूँ कि आपको चैनल आर्ट कैसे बनाना है तो आपको i button पे मिल जाएंगे। सो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, यानी आप आपके रिलेटेड टॉपिक आपके व्यूअर्स को बता सकते हैं, इसके लिए i button जरूरी है। दूसरा, आपके कोई पुराने video है जिसको आप प्रमोट करना चाहते हैं वो भी आप आपके व्यूअर्स को i button के माध्यम से बता सकते हैं। मैं अभी आपको जो तरीका बताने वाला हूँ, ये तरीका मैं आपको कंप्यूटर में करके दिखाऊंगा। कंप्यूटर पे और मोबाइल पे सेम ही तरीका है, तो प्रैक्टिकल करके बताऊंगा। ये video बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। मेरे video में प्लीज़ एंड तक बने रहिए। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ मेरे चैनल को आप subscribe कर लेना। अगर आपको ये video पसंद आए तो डेफिनेटली आप लाइक्स और comments करना। आपको अगर लगे कि ये video आपके कोई फ्रेंड्स के लिए काम का है तो प्लीज़ उनको आप शेयर भी करना। चलिए फ्रेंड्स, कंप्यूटर स्क्रीन पे मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा कि video अपलोड करते वक्त आपको उस video पे कैसे i button ऐड करना है।
फ्रेंड्स, हम ऑलरेडी कंप्यूटर स्क्रीन पे आ चुके हैं। आपको मैंने जैसे कि इंट्रो में बताया था कि आपको लॉगिन हो जाना है आपके YouTube channel पे। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं, मेरा ऑलरेडी लॉगिन है मेरे YouTube channel पे। तो यहाँ पे आपको पहले अपलोड video आप जैसे करते हैं उसी तरीके में आपको अपलोड video कर लेना है। अपलोड video का कोई नया तरीका नहीं है, आपको सेम तरीका फॉलो कर लेना है। पहले आपको कंप्लीट कर लेना है अपलोड video का सारे प्रोसेस, जैसे कि ये जो डिटेल वाले प्रोसेस है, जैसे कि आपका डिटेल्स मतलब आपका टाइटल, आपका डिस्क्रिप्शन, आपके थंबनेल, आपके प्लेलिस्ट, ये सारे चीजें, ये टैग, ये सारी चीजें आपको कंप्लीट कर लेना है। कंप्लीट हो जाने के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये लिख रहा है कि आपका डिटेल वाले जो है वो कंप्लीट हो चुका है। यानी जैसे आप video अपलोड करते हैं ऐसे ही करना है, कोई नया तरीका नहीं है। अपलोड आपका कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद आपको नेक्स्ट कर लेना है। नेक्स्ट आपको अपलोड होने के बाद आपने जैसे नेक्स्ट किए, यहाँ पे देखिए video एलिमेंट्स में यहाँ पे दिख रहा है आपको, आप देख सकते हैं ऐड कार्ड, यानी यहाँ पे आई का सिंबल है देखिए। तो हम लोग आपको यही बताने वाले हैं कि आपके video पे आपको i button आपको कैसे ऐड करना है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ऑलरेडी आपके स्क्रीन पे ऐड कार्ड या फिर आई आपको लिखा हुआ दिख रहा है। तो यहाँ पे ऐड के ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। आप जैसे कि आप जैसे ही ऐड के ऊपर आप क्लिक करेंगे, आप देख सकते हैं इस टाइप के एक स्क्रीन पॉपअप हुआ। अभी यहाँ पे सबसे इंटरेस्टिंग है कि आपको आपके video में पता करना है कि कौन से पर्टिकुलर जगह पे आपको i button लगाना है, यानी कहाँ पे आपने बोले हुए हैं कि i button लगाएंगे करके, या फिर i button पे आप देख लीजिए करके, ऐसा आपने कहाँ पे बोले हैं। आपको ध्यान रखना है कि आप जहाँ पे बोले वहीं पे ही लगाना है, तभी जाके उसका कुछ वैल्यू होगा। सो मान लीजिए कि यहाँ पे आप आपका टाइमिंग सिलेक्ट कर सकते हैं। सो एग्जाम्पल यहाँ पे टाइमिंग 1 मिनट 25 सेकेंड पे मैं सिलेक्ट किया। यहाँ पे देखिए ये जो बार है यहाँ पे मैंने सिलेक्ट किया और यहाँ पे मैं i button लगा सकता हूँ। i button लगाने के लिए एक ही video में आप अलग-अलग जगह पे भी i button लगा सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने ऐड ए कार्ड पे मैंने क्लिक किया, जो प्लस सिंबल दिख रहा है उस प्लस सिंबल पे मैंने क्लिक किया। यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, आप video लगा सकते हैं, आपके पूरे के पूरे प्लेलिस्ट भी लगा सकते हैं, कोई अगर अदर चैनल से उसका भी आप i button पे लगा सकते हैं। यहाँ पे मान लीजिए कि मुझे video लगाना है, मैं कोई भी video के बारे में बात कर रहा हूँ, जैसे कि मैंने आपको इंटरव्यू में बताया था कि आपको लीड जनरेशन सीखना है तो आप ये video देख लीजिए। आपको मान लीजिए कि YouTube देखना है या YouTube पे अपलोड कैसे करना है, या फिर मतलब इस टाइप के कोई भी video का आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि एक video मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया, उस video के ऊपर आपको डबल क्लिक कर देना है। आप देखिए यहाँ पे ऑलरेडी video सिलेक्ट हो गया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं i button दिख रहा है और जो video का टाइटल दिया हुआ है वो यहाँ पे दिख रहा है। तो ऐसे जब video प्ले होता है उस टाइम पे ऐसे दिख-, दिखता है, मतलब जब क्रिएटर्स बोलते हैं ना कि मेरे इस video का आपको i button पे मिल जाएगा, तो इस टाइम के i button और ये video दिखता है कुछ सेकंड्स के लिए। तो सिमिलरली इस video को, इस i button को आप आपके video में दूसरे जगह पे भी आप प्लेस कर सकते हैं। दूसरी जगह पे प्लेस करने का अगेन सही तरीका है।
आपको यहाँ पे माउस क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करके आपको कितने मिनट्स में सेट करना है वो आपको एग्जैक्टली देख लेना पड़ेगा। वहां पे रखने के बाद अगेन आपको ये प्लस पे जाके यहाँ पे आपको video या फिर प्लेलिस्ट जो आप ऐड करना चाहते हैं आप ऐड कर सकते हैं। ये हो जाने के बाद आपको यहाँ पे सेव के ऊपर क्लिक कर देना है। आप देख सकते हैं मैंने सेव के ऊपर क्लिक किया। तो सेव के ऊपर आपने जैसे क्लिक करेंगे तो आपका i button ऐड हो गया आपके video में। यानी आप इसके आगे का जो प्रोसेस करेंगे, आपको नेक्स्ट करके आगे का प्रोसेस करना है। ये अभी प्रोसेसिंग हो रहा है तो मैं आपको आगे दिखा दूंगा। तो ये यहाँ पे आपका i button ऑलरेडी ऐड हो चुका है। तो आगे आप फिर video अपलोड करने का जो प्रोसेस है कि आपको चेक करना है कॉपीराइट का और उसके बाद विजिबिलिटी का, जैसे कि आपको पब्लिक रखना है, प्राइवेट करना है, वो सारे प्रोसेस आप कंप्लीट करके आपको लाइव कर देना है। और आप देख सकते हैं कि आपका i button ऑलरेडी, आपका i button ऑलरेडी ऐड हो गया है।
अगर आपको Google माई बिजनेस का आपको एनालिटिक्स चेक करना है कि Google माई बिजनेस में कैसे एनालिटिक्स चेक करना है, वो अगर जानना चाहते हैं तो आपको मेरे i button पे video मिल जाएंगे। सो फ्रेंड्स, आशा करता हूं कि ये video आपको बहुत पसंद आया होगा। आप अगर न्यू क्रिएटर है, आप डेफिनेटली आपके channel पे, आपके video पे आप i button लगा सकते हैं। आपके हर video पे आप i button लगा सकते हैं। इवन अगर मान लीजिए कि आपका video आप पहले अपलोड कर चुके हैं, पता नहीं था कैसे i button लगाते हैं, फिर भी आप आपके video में एडिट वाले सेक्शन में जाके आप i button लगा सकते हैं। उसका मैं अलग से video आपको बना दूंगा, अदरवाइज ये video बहुत लंबा हो जाएगा। सो मैं आपको डेफिनेटली रिकमेंड करूंगा कि आप आपका हमेशा हर video में आप आपके i button लगा सकते हैं। इसमें इनडायरेक्टली आपके ज़्यादा व्यू होने का चांसेस रहता है, क्योंकि लोग आपके ही video देखेंगे, आप जो video रिकमेंड कर रहे हैं लोग आपके video को देखेंगे। सो फ्रेंड्स, आशा करता हूं कि आपको ये video पसंद आया होगा। हमारे इस YouTube channel में YouTube के रिलेटेड और भी बहुत सारे video है, आपको एंड स्क्रीन पे आपको मिल जाएंगे, हमारे दूसरे YouTube channel के प्लेलिस्ट मिल जाएंगे। सो मैं अगले video में आपको बताने वाला हूं कि आपको YouTube video पे, आपके video पे आपको एंड स्क्रीन कैसे ऐड करना है, मैं वो अगले video में बताऊंगा। अगर आप मेरे channel पे न्यू है तो प्लीज़ मेरे channel को subscribe कर लेना। और हाँ, अगर आपको ये video थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगता है, आपको लगता है कि हाँ इसमें मुझे सीखने के लिए मिला, तो प्लीज़ मेरे video में आप लाइक्स करना और आप comments करना बिल्कुल नहीं भूलना। इस तरीके से आप RND digital channel का आप video देखते रहिए, क्योंकि हम RND digital channel के माध्यम से हम यहाँ पे डिजिटल मीडिया मार्केटिंग के रिलेटेड, जैसे कि lead generation, Facebook marketing, Google my business, LinkedIn, Twitter, इस टाइप के digital media marketing, social media marketing के रिलेटेड सारे video हम टेक्निकल video बनाते हैं, एक्चुअल video बनाते हैं, कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट। यहाँ पे कोई ज्ञान नहीं बांटते हैं, सिर्फ प्रैक्टिकल video आपको बताते हैं। तो इस तरीके से आप हमारे RND देखते रहिए। Thank you so much friend, safely रहिए, हैव ए गुड डे।